तो फाइनली फ्रेंड, यहाँ पर PM kisan का यहाँ पर eKYC का जो एक नया लिंक जारी हो गया है, जो यहाँ पर आप KYC कर सकते हैं। CSC से KYC करने के लिए आपको यहाँ पर एक नया लिंक आया है, जिसके माध्यम से मैं आपको CSC login करके दिखाऊंगा यहाँ पर CSC login कैसे करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और सभी को होली की ढेर सारी शुभकामनाएं। यहाँ अच्छी तरह से होली मनाएंगे और इसमें कोई समस्या ना करें, किसी से झगड़ा नहीं करें। और चलिए यहाँ पर मैं आपको CSC से लॉगिन करके यहाँ पर दिखाता हूँ आपको PM kisan kyc करने के लिए कि आपको PM kisan kyc करने के लिए एक नया लिंक जारी हुआ है, जहाँ से मैं आपको यहाँ पर लॉगिन करके दिखाऊंगा कि कैसे लॉगिन करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर PM kisan kyc का जो लिंक है उस पर लेकर आ जाता हूँ ऑफिशियल वेबसाइट पर।
तो आप यहाँ पर
देख पा रहे हैं कि मैं यहाँ पर PM kisan ekyc का जो लिंक है, जो ऑफिशियल वेबसाइट है, मैं ऑफिशियल वेबसाइट पर चला आया हूँ। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि मेरा यहाँ पर ये ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पर जिसके माध्यम से आप सभी KYC कर पा रहे हैं। तो एक नया यहाँ पर लिंक जो CSC का जो स्टार्टिंग हुआ है वो कहाँ से है, ये मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले आप यहाँ पर आएंगे, इस वाले पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको आने के बाद यहाँ पर आपको दिख जाएगा यहाँ पर CSC login का सेक्शन। तो इस पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको क्लिक करने के बाद आपको देखिए यहाँ पर आपको डायरेक्ट यहाँ पर होम पेज पर चला आ रहा है। तो यहाँ पर होम पेज पर आ रहा है तो यहाँ पर आप CSC login कहाँ से कर पाएंगे? तो यहाँ पर आपको CSC login करने के यहाँ पर कोई ऑप्शन नहीं आ रहा है। यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा, एक लिंक दूंगा जिस लिंक से आप यहाँ पर CSC login कर पाएंगे। तो चलिए यहाँ पर लिंक न्यू पेज लेने के बाद यहाँ पर आपको एक लिंक आपको शेयर कर रहा हूँ।
टाइप कर देता हूँ।
इस लिंक का आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। देखिए यहाँ पर लिंक मैं टैप कर चुका हूँ। इसके बाद यहाँ पर सर्च कर लेंगे। सर्च करने के बाद देख रहे हैं यहाँ पर मेरा CSC login यहाँ पर डायरेक्ट दे दिया है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं यहाँ पर CSC login का ऑप्शन है। यहाँ पर आप CSC login कर लेंगे। जैसे मैं यहाँ पर CSC login कर लेता हूँ। फाइनली फ्रेंड, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं मैं यहाँ पर CSC login कर चुका हूँ। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर आपको लिखा हुआ है बायोमेट्रिक आधार ऑथेंटिकेशन और यहाँ पर CSC user लिखा हुआ है। तो इस पर आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर को आपको आधार नंबर डालने का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर देख पा रहे हैं आधार नंबर, इसके बाद यहाँ पर टेक्स्ट यानी कि ये वाला कैप्चा बॉक्स इसमें, और इसके बाद यहाँ पर सर्च कर लेना है। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि मैं यहाँ पर आधार नंबर एक डाल चुका हूँ, कैप्चा डाल चुका हूँ। इसके बाद सर्च वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे। तो मैं सर्च पर जैसे क्लिक किया, यहाँ पर लिखा हुआ है eKYC is already done, पहले से किया हुआ है इनका, इसलिए यहाँ पर ओके कर लेंगे। और जिनका भी आपको करना होगा यहाँ से आप चेक कर लेंगे करके। यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर कोई यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट जारी नहीं किया गया है। ये थर्ड पार्टी लिंक है, ये कभी भी बंद हो सकता है, कभी भी चालू हो सकता है। इसलिए आप यहाँ पर ध्यान दें कि आपको जितना जल्द हो सके KYC अगर जितना दिन तक अगर होता है तो आप KYC पूरी तरह से कंप्लीट करेंगे। क्योंकि मेरे पास यहाँ पर किसी अदर व्यक्ति का डॉक्यूमेंट नहीं है मेरे पास। आप यहाँ पर टाइमिंग भी देख पा रहे हैं कि मैं यहाँ पर 2 बजे रात को यानी कि 2:30 बजे यहाँ पर बना रहा हूँ वीडियो। तो आप बिल्कुल आप इस माध्यम से आप KYC करके बताइए कि आपका KYC हो रहा है कि नहीं। आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। यहाँ पर और भी कोई अगर समस्या आता है तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखेंगे।